Welcome everyone, आज की वीडियो में डिस्कशन कर रहे हैं PAN Aadhaar को लिंक करने की। अगर आपने 31 March की डेट मिस कर दी थी PAN को Aadhar से लिंक करने में, तो अब आप 30 June तक 500 रुपीज़ late fee के साथ PAN को Aadhar से लिंक कर सकते हो। और अगर 30 June को भी मिस कर दोगे तो इससे भी ज़्यादा late fee देनी पड़ेगी। और ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है क्योंकि अभी जो PAN Aadhar लिंक है ना, ये ऑप्शन income tax portal पे अभी आई है, बट कुछ पर्सनस को payment करने में दिक्कत आ रही, ठीक है। तो मैं आपके साथ पूरी प्रोसेस शेयर कर रही हूँ। अगर आपको अपना PAN Aadhar लिंक करना है या किसी और पर्सन का करना है तो ये वीडियो देखेंगे तो ईजिली कर पाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए मूव करते हैं टॉपिक की तरफ। मैं आपको ले आई हूँ हमारी वेबसाइट पे studyworry dot com. यहाँ हमारे कोर्सेज एक्टिव हैं। बहुत से पर्सन सीखने में इंटरेस्टेड रहते हैं, जीएसटी डिटेल में सीखना है, income tax सीखना है, ऑटोमेशन सीखना है, सभी हमारे कोर्सेज हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है। और हमारी वेबसाइट के लिए ना ऐप भी आ गया है। मोबाइल आप सबसे ज़्यादा यूज़ करते हो तो मोबाइल फ्रेंडली बनाने के लिए स्टडी बडी को हमने मोबाइल ऐप भी लॉन्च कर दी है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है या फिर आप गूगल प्ले पे सर्च करिए स्टडी बडी, आपको मिल जाएगा। डिटेल में मैं डिस्कशन करूंगी कोर्सेज के बारे में वीडियो के एंड में। PAN को Aadhar से लिंक करने के लिए आपको आना है income tax dot G O V dot in. यहाँ पे आके आपको कोई लॉगिन वगैरह कुछ नहीं करना, सिंपल यहाँ पे ऑप्शन दिया है लिंक Aadhar, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो ही चीज़ें चाहिए, आपका PAN और Aadhaar number. तो अपने पास ले लीजिए, PAN ले लीजिए और Aadhar, ठीक है, ताकि आप क्विकली यहाँ पे डिटेल्स एंटर कर सकें। तो ये पेज हो गया है लोड। यहाँ पे ऑप्शन आ गई है एंटर PAN एंड Aadhar. अगर अभी आप यहाँ पे बिना payment करे PAN एंड Aadhar को एंटर करेंगे तो आपके पास एक मैसेज आएगा। वो क्या मैसेज होगा ये देखिए, ये मैसेज आएगा, payment details not found for this PAN. मतलब जो पाँच सौ रुपये की payment करनी है वो आपके PAN के लिए हमें फाउंड नहीं हो रही है, यानी पहले आपको payment करनी है। payment कैसे करनी है वो यहाँ भी लिखी है और मैं आपको पूरी डिटेल बता रही हूँ। यहाँ पे भी ऑप्शन आ गया continue to pay to N S D L portal. तो मैं आपको portal पे वापस ले आई हूँ। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि जिन पर्सन्स ने अपना Aadhaar PAN लिंक नहीं किया 31 March तक, वो 30 June तक कर ले। पाँच सौ रुपये की late fee के बाद 30 June के बाद कितनी फीस लगेगी वो है वन थाउजेंड। तो payment कैसे करनी है now, but very important. तो ये कह रहे हैं कि please pay the application fees on this. यहाँ पे एप्लीकेबल फ़ी के लिए ये लिंक दिया है, इसको आप कॉपी कर लो, ठीक है, यहाँ पे पेस्ट कर लो अपने ब्राउज़र में। लिंक ओपन हो गया, ये हो गया ओपन लिंक। यहाँ पे आ गए challan, ये हम यूज़ भी करते हैं tax पेमेंट्स के लिए। अब यहाँ पे लिखा है कि इसकी payment के लिए जो आपको PAN Aadhar लिंक के लिए फीस देनी है उसकी payment के लिए आप यूज़ करो challan नंबर 280। उसमें आपको क्या करना है, वहाँ पे माइनर हेड 500 चूज़ करना है और मेजर हेड 0021, ठीक है। तो चलिए हम एक बार ये challan 280 ओपन कर लेते हैं। क्लिक कर रहे हैं प्रोसीड, ये challan ओपन हो गया। इन्होंने बोला था आपको एक तो 0021 कोड सिलेक्ट करना है tax अदर देन कंपनीज, और tax payment में जो आपको माइनर हेड चूज़ करना है वो है अदर रिसीट्स 500 वाला। बस सिंपल है। अब आगे जैसे आप payment करते हो वैसे ही करना। बैंक सिलेक्ट कर लीजिए जो भी आपका बैंक है, जैसे मान लीजिए आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या फिर डेबिट कार्ड से भी payment की यहाँ ऑप्शन है। अपना PAN नंबर एंटर करिए, जैसे मैं अपने यहाँ पे PAN नंबर एंटर कर देती हूँ।
असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करना है आपको, तेईस चौबीस सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। अपना एड्रेस डाल दीजिए जो भी आपका एड्रेस है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, जो भी डिटेल आप डालना चाहें, और ये कैप्शंस एंटर कर लीजिए और क्लिक कर दीजिए प्रोसीड पे। यहाँ प्रोसीड पे क्लिक करते ही आपके सामने एक तो आपका नाम मास्क्ड नेम आ जाएगा, assessment year financial year choose हो रहा होगा और बस फिर आपको I agree करके आगे बढ़ना है और इसे कर देना है सबमिट टू द बैंक. या आपको उस बैंक की वेबसाइट पे ले जाएगा जो आपने चूज़ करी है। यहाँ पे सिलेक्ट अ payment ऑप्शन आ रहा है, इंटरनेट बैंकिंग से करना है या ATM cum debit card of SBI से करना है। और यहाँ फिर से लिखा है challan NO 280 यूज़ करना है, मेजर हेड होगा double zero two one, minor head होगा 500, ठीक है। और आपको जो payment करनी है वो है फ़ीस की 500 अगर आप कर रहे हैं अप टू 30 जून, और नोटिफिकेशन को भी आप रेफर, रेफर कर सकते हैं। तो इंटरनेट बैंकिंग आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। सबमिट करते हैं हम यहाँ। बस अब आपको अपना यूज़र आईडी, पर्सनल बैंकिंग के केस में यूज़र आईडी पासवर्ड डालना है, कॉर्पोरेट बैंकिंग के केस में जो भी आपका यूज़र आईडी पासवर्ड डालना है और payment कर देनी है। जैसे ही payment हो जाएगी challan आपके पास आ जाएगा। और अब आप यहाँ पे payment करेंगे ना, तो payment करते हुए आपको आगे अमाउंट डालना होगा, तो अदर वाली ऑप्शन में फाइव हंड्रेड रुपीज़ डाल के और पे कर देना, ठीक है। जान लिया आपने कैसे payment करनी है। अब फिर से इसी पेज पे आ जाइए, income tax India dot G O V dot in. अब यहाँ पे ना एक चीज़ और लिखी हुई है, in case payment is already done on NSDL portal please try linking after four to five working days from the date of payment. तो payment करते ही कई बार यहाँ पे आपको payment में फिर भी error दिखाएगा कि आपकी payment नहीं हुई है। तो यहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा है कि चार पाँच दिन तक फिर वेट कर लो, कई बार अपडेट होने में टाइम लग जाता है डाटा को, ठीक है। अब मान लीजिए आपकी payment हो गई है, pan डाल लीजिए, Aadhar डाल लीजिए और क्लिक कर लीजिए वैलिडेट पे। अब देखिए आपके सामने क्या मैसेज आएगा। तो जैसे ही यहाँ पे payment वेरीफाई हो जाएगी आपकी, तो आपके पास मैसेज आएगा your payment details are verified, please click on continue to proceed with submission of Aadhaar PAN linking request and please reconfirm your Aadhaar number and PAN before submitting the linking request as this payment is valid for one Aadhaar PAN linking only, ठीक है। और challan number, B S R code, date of payment, amount सब कुछ दिखाई देगा। ये मैसेज आते ही आपको कंटिन्यू करना है। आपके मोबाइल नंबर पे जो आपका मोबाइल Aadhar से लिंक है उस पर ओटीपी चला जाएगा और आपका PAN Aadhar से लिंक हो जाएगा। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपने समझ लिया है PAN Aadhar linking में क्यों error आ रही है payment में, समझ लिया आपने, ठीक है। payment का ही मेजर काम है इसमें और कोई ऐसी कोई दिक्कत है नहीं। और एक चीज़ और आपको समझनी है कि किस केसेस में PAN Aadhar लिंक नहीं होना है। NRI, not a citizen of India, जिनकी एज 80 इयर्स एंड अबव है as on date, state of resident जो यहाँ के रेजिडेंट है Assam, Meghalaya and Jammu and Kashmir, in cases में Aadhaar PAN linking is not mandatory. अब आपने यहाँ पे लिंक कर लिया PAN Aadhar. अगर आपको स्टेटस चेक करना है तो स्टेटस चेक करने की ऑप्शन भी यहीं पर दी है होम पेज पे, इंक साइड में। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये पेज लोड होगा आपके सामने।
यहाँ भी आपको PAN, आधार और व्यू लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करना है तो पता चल जाएगा आपको कि आपका PAN आधार से लिंक हुआ या नहीं। तो यदि छोटी सी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो। अब आ जाइए हमारे कोर्सेज की तरफ। तो जीएसटी सीखना है डिटेल में, हमारा जीएसटी कोर्स एक्टिव है। अब आपको कुछ यहाँ पे कॉम्बो भी दिख रहे होंगे, ये सभी को मिक्स करके कॉम्बिनेशन में बनाए गए हैं। जिस भी कॉम्बो में आप इंटरेस्टेड हो उसमें आप, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको income tax सीखना है, I T R one two three four अपनी ही नहीं अपने क्लाइंट्स के लिए भी फाइल करनी है तो हमारा ये कोर्स लीजिए, इसमें सारे कंसेप्ट आपके कवर करे गए हैं। बहुत सारे बैलेंस शीट्स बनाते हो, चाहते हो कि लाइफ हो जाए ईजी, चाहे बैलेंस शीट डेली मांग ले आपका क्लाइंट तो भी आप दे पाओ, तो ऑटोमेशन का ये हमारा कोर्स लीजिए, इसमें ऑटोमेशन सिखाया है कैसे आप अपनी लाइफ को ईजी बना सकते हैं, अपना बहुत सारा टाइम सेव कर सकते हैं। हमारे सभी कोर्सेज़ के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और अभी हमारा ऐप ऑफर चल रहा है। अगर आप हमारी ऐप डाउनलोड करेंगे और ऐप के लिए रिव्यू करेंगे तो आपको 25% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जाएगा। इसके लिए आप हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर लेना, ठीक है, कॉन्टैक्ट अस में जाके टीम का नंबर है, उनसे कॉन्टैक्ट कर लेना। तो हमारे जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्ट हो उसमें एनरोल करना मत भूलना। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, bye bye.